जय बोलिए महावीर भगवान की। जय बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवानों की। जय बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की। जय बोलिए इस युग के प्रथमाचार्य श्री चारित्र चक्रवर्ती शांत सागर जी महाराज की। जय बोलिए आचार्य भगवान श्री विमल सागर जी महाराज की। जय बोलिए श्वेत पिच्छाचार्य श्री विद्यानंद जी महाराज की। सभी को जय जिनेन्द्र, जय दुजलंदो। हम लोग तत्त्वार्थ सूत्र की छियासठ कक्षाएँ अब तक कर चुके हैं। चौथा अध्याय के अंत में हम पहुँच गए हैं। अब तक हमने उनतालीस सूत्र कल तक की कक्षा में कर लिए थे, तीन सूत्र और बचे हैं तत्त्वार्थ सूत्र के इस चतुर्थ अध्याय के। इसको प्रारंभ करने से पहले प्रतिदिन की भांति हम सभी लोग सबसे पहले मंगलाचरण करेंगे और उसके बाद अब तक जो सूत्र किए हैं उनका वाचन करेंगे। फिर संभवतः आज हम अगला अध्याय, पंचम अध्याय है, उसको प्रारंभ भी कर सकते हैं। चलिए सभी लोग हाथ जोड़ लीजिए। ये लगा ले भाई। कई बार बात चलिए चलिए हाथ जोड़ लीजिए। मोक्ष मार्गस्य नेतारं भेतारं कर्म भूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये वंदे तद्गुणलब्धये वंदे तद्गुणलब्धये। जय बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की। सभी लोग चतुर्थ अध्याय निकाल लीजिए अपने अपने नोट्स में और साथ साथ बोलने का प्रयास जरूर कीजिए, केवल सुनना नहीं है, उच्चारण अवश्य करना है। देवाश्चतुर्डिकाया आदितस्त्रिषु पीतान्तलेश्या दशाष्ट पंच द्वादश विकल्पा कल्पोपपन्न पर्यंता इंद्र सामानिक त्रायत्रिंश पारिषदात्मरक्ष लोकपालानीक प्रकीर्णाभियोग्य किल्विषिकाश्चैकशः त्रायस्त्रिंश लोकपाल वर्जया व्यंतर ज्योतिष्का पूर्वयो द्वीन्द्रा काय प्रविचारा आ ऐशानात्। शेषा स्पर्श रूप शब्द मन प्रविचारा परे प्रविचारा। भवनवासिनो असुर नाग विद्युत सुपर्णाग्नि वातस्नितो दधि द्वीप दिक् कुमारा। यंत्रा किन्नर किम पुरुष महोरग गंधर्व यक्ष राक्षस भूत पिशाचा। ज्योतिष्का सूर्या चंद्रमसौ ग्रह नक्षत्र प्रकीर्णक तारकाश्च। मेरु प्रदक्षिणा नित्यगतयो नरलोके। तत्कृतः काल विभागः बहिर्वस्थिता वैमानिका। कल्पोपपन्ना कल्पातीताश्च उपरि उपरि सौधर्मेशान सनत कुमार महेंद्र ब्रह्म ब्रह्मोत्तर लांतव कापिश शुक्र महाशुक्र शतार सहस्रारेश्वानत प्राणत योरारणाच्युत यो नरवसु ग्रैवयकेषु विजय वैजयंत जयंत अपराजितेषु सर्वार्थ सिद्धौ च। स्थिति प्रभाव सुख द्वितीय लेश्या विशुद्धिन्द्रियावधि विषय तो अधिकः। गति शरीर परिग्रहाभिमानितो हीना। पीतपदम शुक्ललेश्या द्वित्रिशेषेषु। प्राग्रैविकेभ्यः कल्पा। ब्रह्मलोकालया लौकान्तिकाः। सारस्वतादित्य वहनि अरुण गर्दतोय तुषिता व्याबाधारिष्टाश्च। विजयादिषु द्विचर्म। औपाधिक मनुष्येभ्यः शेषास्त्रियज्ञयोनयः। स्थिरसरुर्नागसुपर्णद्वीपशेषाणां सागरोपम त्रिपल्योपमार्धहीनमिता। सौधर्मैशानयो सागरोपमे अधिके। सानत कुमार माहिंद्रयो सप्त। त्रिसप्त नवैकादश त्रयोदश पंचदशभिरधिकानि तु। आर्णच्यातादुध्वरमेकैकेन नवसु ग्रैवकेषु विजयादिषु सर्वार्थसिद्धौ च। अपरापल्योपमधिकं परतः परतः पूर्वा पूर्वा अनन्तरा नारकाणां च द्वितीयादिषु। दशवर्ष दशवर्षसहस्राणि प्रथमायां भवनेषु च व्यन्तराणां च परापल्योपम मधिकम।
इस प्रकार से हमने उनतालीस सूत्र किए। परा माने क्या देखा था? उत्कृष्ट आयु। और परा का उल्टा अपरा माने जघन्य आयु। ठीक है? चलिए, हम लोग जल्दी से रिवाइज करेंगे कल की कक्षा में जो किया। <clears throat> कल हमने देखा था, तीसरे अध्याय से हमने रेफरेंस लिया था कि तीसरे अध्याय में भी आचार्य महाराज ने क्या किया था? नारकियों की उत्कृष्ट आयु का वर्णन किया था। क्या उत्कृष्ट आयु थी नारकियों की? पहले नरक से प्रारंभ करके कल हमने फिर से चार्ट बनाया था। सूत्र छह से लिया था ना आपने? बताइए, मैक्सिमम आयु कितनी है नारकियों की? तैतीस सागर। और एक बार नरक में पहुँच गए तो पहले नरक की उत्कृष्ट आयु कितनी थी? एक सागर से प्रारंभ करके। वहाँ पर जघन्य आयु का वर्णन नहीं किया था। <clears throat> तो कल हमने क्या देखा कि दस हज़ार वर्ष की कम से कम जघन्य आयु है पहले नरक की। और अगले नरक में क्या होता है? <clears throat> नारकाणाम च द्वितीयादिषु, यानी कि द्वितीय नरक में जो पहले नरक की उत्कृष्ट आयु है उसमें एक समय जोड़ दिया जाए तो वो जघन्य आयु दूसरे नरक की बन जाती है। इस प्रकार से आदि आदि तक सातवें नरक तक हम चलते हैं, यानी कि दूसरे नरक की उत्कृष्ट आयु तीसरे की जघन्य आयु बन जाएगी। ठीक है, जैसे देवों में हमने किया <clears throat> वैसे ही <clears throat> किसमें करते हैं? नारकियों में करते हैं। <clears throat> नरक वाले अध्याय में जघन्य आयु का वर्णन नहीं किया गया था, इसलिए यहाँ पर कर दिया। <clears throat> उसी प्रकार से क्या बताया कल? दस वर्ष सहस्त्राणी प्रथमायाम, यानी कि पहले नरक की दस हज़ार वर्ष की आयु है। उसके बाद भवनेशु च, यानी कि जो भवनवासी देव हैं उनमें भी जघन्य आयु कितनी है? एक बार भवनवासी में चले गए तो कम से कम दस हजार वर्ष तो आप रहेंगे ही रहेंगे। <clears throat> नरकों से तो बहुत अच्छे हैं, कम से कम देव हैं, है ना, यहाँ पर कष्ट नहीं है। और के उसके बाद भवनेशु के बाद क्या देखा? व्यंतराणाम च, <clears throat> यानी कि <clears throat> व्यंतर देवों में भी कितनी है? दस हजार वर्ष की जघन्य आयु होती है। परापल्योपम मधिकम, उनतालीसवें नंबर का सूत्र किया, परा माने उत्कृष्ट आयु। <clears throat> व्यंतर देवों का यहाँ पे वर्णन चल रहा है। अगले सूत्र में व्यंतर वर्ड द्वारा प्रयोग नहीं किया, तो क्या मतलब निकला कि व्यंतर देवों की उत्कृष्ट आयु एक पल्य से कुछ अधिक है। ये कुछ अधिक किस रेफरेंस में चल रहा है? <clears throat> जब ऊपर के किसी अन्य स्वर्ग की आयु बांधी थी, लेकिन क्या हुआ?
किसी कारण से संक्लेश परिणाम की वजह से नीचे रह गए। <clears throat> तो पहले तो आयु अधिक बांधी, परंतु कम वाले में आ गए। व्यंतरों के कितने भेद बताए थे? जल्दी जल्दी बताइए। आठ भेद। <clears throat> कौन कौन से? बताओ। याद हो जानी चाहिए, अब तक तो डेली रिवाइज हो रहा है। भूत पिशाच तो सबको याद रहते हैं। वेरी गुड किन्नर, किमपुरुष, महोरग, गंधर्व, यक्ष, राक्षस, भूत, पिशाच। ये सब यंत्रों के भेद होते हैं। यंत्र कहाँ रहते हैं? कहाँ पे रहते हैं यंत्र? हमारी पृथ्वी पर ही रहते हैं, है ना? जिस पृथ्वी पर हम रहते हैं, यहीं घूमते फिरते रहते हैं। ऐसा भी वर्णन आया है, छह माह से अधिक अगर कोई मकान इत्यादि खाली छोड़ दिया जाए तो वहाँ पर व्यंतरों का वास हो जाता है है ना? तो व्यंतर कहीं पर भी रह सकते हैं, पेड़ों पर भी रह लेते हैं। पुराने हवेलियाँ आपने सुनी होंगी, पुराने भवन होते हैं, वहाँ पे डर लगता है ना, तो यही सब भूत पिशाच राक्षस इत्यादि यहाँ पर भी
होते मतलब भूत पिशाच सच्ची में होते
हाँ, ये व्यंतरों के ही प्रकार हैं। ये सब वैक्रियिक शरीर को धारण करने वाले होते हैं। पहले भी आपको बताया है, भवनवासी नीचे वाले में है, पंख भाग में, उसके ऊपर जो हमारा खर भाग है यहीं पर व्यंतर होते हैं। उसमें सबसे ऊपर हमारी चित्रा पृथ्वी है, इसके बाहर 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 ढाई द्वीप के बाहर जो गोल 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 इतने सारे स्वयं भूमण समुद्र तक एक के बाद एक जो द्वीप समुद्र है असंख्यात, वहां पर ये सभी व्यंतर इत्यादि जाते हैं, वहां रहते हैं। ठीक है, तो व्यंतर में एक बार पहुंच गए तो कितने समय की आयु हो गई? दस हजार वर्ष की। और उत्कृष्ट आयु कितनी है व्यंतर की? एक पल की। देवियों में हमने देखा था श्री हिरी धति ध्याने, वो भी किनकी?
हाँ।
ऐसी वजह से, <clears throat> है ना, वो भी एक पल की आयु वहां पर आपको बताई थी, पिछले तीसरे अध्याय में आया था ना।
हम्म।
सारा रिवाइज करते हुए चलना है।
कमल के ऊपर उनके भवन होते हैं।
कमल के ऊपर भवन होते हैं, बिल्कुल
श्रीम श्री
हाँ।
धृति।
वहां पर भी हमने नोट में लिखवाया था, सामानिक और पार्षद जाति के व्यंतर देव वहां पर रहते हैं। ये सभी देवियों के पारिवारिक देव होते हैं, है ना। तो व्यंतर हैं वो सारे के सारे, ठीक है, वहां जो रहती हैं। चलिए, और कुछ रिवाइज करने से रह गया आपका इस अध्याय में? आगे बढ़े। हम्म, चार्ट आपको अच्छे से याद हो गए हैं सारे के सारे।
परतः परतः पूर्वा पूर्वानंतरा, ये भी कल ही किया था ना कि आगे आगे के स्वर्गों में पहले पहले की जो जघन्य, आगे आगे के स्वर्गों में जघन्य आयु क्या होती है, जो पहले पहले के स्वर्गों में उत्कृष्ट आयु होती है। तो परतः परतः पूर्वा पूर्वा अनंतरा, ये भी सूत्र देखा था। अपरा पल्योपमधिकम, अपरा माने क्या देखा था, जघन्य आयु एक पल्य से अधिक होती है प्रारंभ के स्वर्गों में, ठीक है। चलिए जल्दी से अब आगे के सूत्र करेंगे। <clears throat> कहाँ तक का वर्णन हो गया? भवनवासी की हो गई, व्यंतर की हो गई, है ना।
अब ज्योतिष।
अब कौन सा रह गया? ज्योतिष। वेरी गुड। आज की कक्षा का नंबर तो चेंज किया ही नहीं। आज डेट क्या है?
ट्वेंटी फोर।
आज आपकी है 24 दिसंबर, ठीक है। और सड़सठवें नंबर की, 67 नंबर की आज की आपकी कक्षा यहाँ पर प्रारंभ हो रही है। चतुर्थ अध्याय समाप्ति की ओर है। तीसरे अध्याय में और चतुर्थ अध्याय में हमने मुख्य रूप से क्या देखा है बताइए?
देव
हाँ, सारे की सारे नरक, तीन लोक का वर्णन देखा है। तीन लोक कैसा है, जम्मू द्वीप कैसा है, भरत क्षेत्र कैसा है, आर्यखंड कैसा है, विदेह क्षेत्र कैसा है, हम लोग कहाँ रहते हैं, पूरे ब्रह्मांड के बारे में हमने बहुत ही साइंटिफिक तरीके से हमने समझा। जो हमें वर्तमान में विज्ञान में स्कूल में पढ़ाया, उसके अतिरिक्त जो वास्तविकता है, जो सत्यता है, उसको हमने जाना कि हमारी पृथ्वी जहाँ हम रहते हैं वो ही पूरब से पश्चिम तक सीधी है, कोई गोल नहीं है, कहीं नहीं घूमती, ना सूर्य के चक्कर लगाती, ना चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर लगाता है ना। उसके बाद आपने अच्छी तरह से समझ लिया कि ये ही आर्यखंड है जहां हम रह रहे हैं भरत क्षेत्र के, उसी के छोटे से भाग को वर्तमान वैज्ञानिक जगत और सारे की सारे लोग क्या मानते हैं, पृथ्वी मान लेते हैं। उसके बाद हमने स्वर्गों का वर्णन देखा, नरकों का वर्णन देखा, किस प्रकार से <clears throat> देव होते हैं चार प्रकार के, वो देखे। वैमानिक में भी हमने दो भेद देखे, कल्पातीत और कल्पवासी, भवनवासियों के भेद देखे। तो अब हम इस चतुर्थ अध्याय में कौन से वाले देव का वर्णन करेंगे? अब आयु का वर्णन यहाँ पर चल रहा है। किसका वर्णन चल रहा है? देवों की आयु का। तो ज्योतिष देव की आयु का वर्णन पर आ रहे हैं। ज्योतिषकाणाम च, चालीसवें नंबर का सूत्र, ज्योतिष का राम च। पिछले सूत्र से ही रेफरेंस चल रहा है। पिछला सूत्र क्या था? परापल्योपम मधिकम, यानी कि व्यंतर देवों की आयु उत्कृष्ट, परा माने उत्कृष्ट आयु कितनी बताई पिछले सूत्र में? अभी उनतालीसवें नंबर सूत्र आप सामने रखिएगा, हमने मिटा दिया है।
एक पल्ले।
एक पल्ले से कुछ अधिक। फिर अगला सूत्र क्या बना दिया? ज्योतिष का नाम च, यानी कि जब ऐसे लिख देते तो क्या मतलब होता है?
ज्योतिषों की भी वही।
पिछले वाले सूत्र से ही सेम टू सेम इस सूत्र में है, यानी कि ज्योतिष का, ज्योतिष देवों की भी, क्योंकि अब यहाँ पे जगन की बात नहीं कर रहे क्योंकि रेफरेंस में चल रहे हैं एक के नीचे एक, ठीक है। उनतालीसवें नंबर सूत्र में क्या होता है था? व्यंतर वाले की बताई थी, तो इसमें क्या हो गया? ज्योतिष काणाम, यानी कि ज्योतिष देवों की भी च माने भी वही लगा लीजिए जो पिछले सूत्र में व्यंतर देवों की बताई थी। ज्योतिष देवों की भी च माने और, क्या अर्थ निकलेगा? अर्थात ज्योतिष देवों की भी दोबारा से शब्द रिपीट नहीं करते। ऐसे भी लिख सकते थे परापल्योपम अधिकम ज्योतिष, वहीं पर दोनों के नाम लिख सकते थे, है ना, व्यंतरणाम और ज्योतिष का नाम, लेकिन क्या है, शब्द बचाने हैं। उससे पहले वाले में व्यंतरणाम च वर्ड यूज कर दिया, उसके बाद अगले में व्यंतर वर्ड को दोबारा प्रयोग नहीं किया, उसके बाद अगले वर्ड में न आयु का प्रयोग किया न <clears throat> नाम, सीधे सीधे क्या लिख दिया, ज्योतिष का नाम, ठीक है। अर्थात ज्योतिष देवों की भी उत्कृष्ट आयु, क्योंकि पिछले सूत्र में उत्कृष्ट आयु की बात की थी। उत्कृष्ट आयु कितनी बताई?
एक पल्ले
एक पल्ले से कुछ अधिक। ज्योतिष देव कौन कौन से हैं?
सूरज चंद्रमा
हाँ, ज्योतिष उत्कृष्ट आयु एक पल्ले से कुछ अधिक।
ग्रह नक्षत्र और तारे।
सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र और प्रकीर्णक तारे। सबसे नीचे कौन है?
सूर्य आठ सौ योजन
सूर्य का विमान। हम्म सबसे ऊपर कौन है? शनि का विमान। सूर्य से ऊपर है चंद्रमा 880 पे, परंतु सबसे ऊपर कौन है? शनि का विमान। और तारे कहाँ पर हैं?
सात सौ नब्बे से नौ सौ योजन के बीच में फैले हुए हैं।
हाँ तारे 790 से लेकर के 900 योजन तक हैं। तो उस तरीके से अगर देखेंगे तो सबसे नीचे तारे आ जाते हैं। ठीक है 790 पे तारे प्रारंभ हो जाएँगे और 900 योजन तक तारे जाएँगे। तो 110 योजन का इसको पट्टा बोलते हैं कि 900 माइनस 110 का जो गैप है, यहाँ सारे की सारे क्या रहते हैं? ज्योतिष विमान रहते हैं। कैसे हैं सारे? आधे कटे हुए नींबू की तरह, जैसे बॉल देखी थी ना, आधी बॉल, ऐसे हैं, है ना? नीचे से उनके किरणें निकलती हैं, ऊपर उनके अकृत्रिम चैत्यालय, उनके भवन, उनके महल, उद्यान इत्यादि जहाँ वो क्षेत्रों में भ्रमण कर सकते हैं, वो सब स्थान होते हैं। ढाई द्वीप के ज्योतिष विमान कैसे हैं? घूमते रहते हैं। जो ढाई द्वीप वाले हैं, वो सुमेरु की प्रति समय प्रदक्षिणा देते रहते हैं। कौन कराता है प्रदक्षिणा? उनके देव, जो सोलह सोलह हज़ार तो सूर्य चंद्रमा के हैं, बाकी के आठ आठ हज़ार होते हैं।
सोलह हजार आठ आठ हजार
तो ये उनको कैसा रूप लेके चलते हैं? बैल, हाथी, घोड़े, है ना? <clears throat> शेर के रूप में ये सारे देव होते हैं। हमने आपको कोणार्क के सूर्य मंदिर का उदाहरण भी दिया था, वहाँ पे ऐसी संरचना मिलती है। सूर्य के रथ को बड़ा सा रथ बनाया है और सूर्य मंदिर ही उसको बोलते हैं। बहुत ही उत्कृष्ट रचना है, ठीक है। अब क्या है कि, कितने हो गए ज्योतिष देव? पाँच प्रकार के। अगर ज्योतिष देवों में आप पहुँच गए, ढाई द्वीप में रहे तो घूमते रहोगे, और ढाई द्वीप के बाहर कैसे होंगे? अवस्थित होंगे। एक ही स्थान पर जहाँ हैं वैसे ही रहेंगे। यानी कि ढाई द्वीप के बाहर के ज्योतिष विमान हमेशा स्थिर रहते हैं, ध्रुव होते हैं। ढाई द्वीप के अंदर में कुछ कुछ ध्रुव होंगे। हमारे जम्मू द्वीप में कितने ध्रुव तारे बताए थे? वेरी गुड, अच्छे से याद करें आप। थर्टी सिक्स, छत्तीस ध्रुव तारे जम्मू द्वीप में हैं। हमें एक ही क्यों दिखाई देता है?
क्योंकि
क्योंकि हम भरत क्षेत्र में हैं। भरत क्षेत्र जम्मू द्वीप का एक सौ नब्बेवां भाग है, तो हमारे भारत से भी वही ध्रुव तारा उसी दिशा में दिखाई देता है, अमेरिका से भी वही दिखाई देता है। फिर जो आजकल के वैज्ञानिक बोलते हैं कि अमेरिका भारत के नीचे है गोल पृथ्वी में, तो ऐसे कैसे हो जाएगा?
कि वहाँ पर भी वहीं दिखाई दे रहा है, ऐसे कैसे होगा भाई? तो यहाँ से जो भ्रांति विज्ञान ने हमें बताई है वो बिल्कुल क्लियर हो जाती है। जब पृथ्वी घूम रही है तो ध्रुव तारा हमेशा स्थिर क्यों एक ही स्थान पर नजर आता है? चाहे यूरोप से नजर आएगा तब भी वहीं आएगा, अमेरिका से नजर आएगा तब भी वहीं आएगा, है ना, ऑस्ट्रेलिया से नजर आएगा तब भी वहीं आएगा। ऐसा कैसे हो जाएगा जब अलग-अलग अगर गोल पृथ्वी है और एक के नीचे एक लोग रह रहे हैं तो ऐसा संभव नहीं है। ठीक है, तो पृथ्वी कहीं नहीं घूमती, वो अपने स्थान पर स्थिर है। उसको एक कल्पना के रूप में हमें पढ़ाया जा रहा है, समझाया जा रहा है और बचपन से हमारे दिमाग में फीड कर दिया जाता है कि पृथ्वी गोल गोल घूम रही है और चंद्रमा भी उसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, जबकि चंद्रमा भी कहाँ है? ऊपर ही है। सूर्य भी कहाँ है? ऊपर ही है। किसके चक्कर लगा रहे हैं? सुमेरु पर्वत के। कितने चंद्रमा हैं हमारे जम्बू द्वीप में? दो चंद्रमा हैं। कितने सूर्य हैं? दो सूर्य हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ज्योतिष का नाम च हो गया, उसके बाद तदष्ट भागो अपरा। तदष्ट तद अष्ट भागो अपरा, इकतालीसवें नंबर का सूत्र करेंगे। तदष्ट बीच बीच में आपको रिवाइज करते रहते हैं, जिससे आप लोग जागते रहें, कुछ ना कुछ उत्तर देते रहें तो आपको अच्छा लगेगा। तदष्ट भागो, क्योंकि यहाँ पर उद्देश्य हमारा आपको खाली जल्दी जल्दी से तत्त्वार्थ सूत्र पूरे कराने का नहीं है। यहाँ समझ में आए और आपको हमेशा मुख्य मुख्य बातें उसकी याद भी रहें, आपकी स्मृति में हमेशा बनी रहें, ये उद्देश्य है। ठीक है, तदष्ट भागो अपरा, यहाँ पर भी ऐसी लगाया क्योंकि ओ के आगे संधि में अ नहीं लिखते तो हम ये साइन लगा देंगे, तो क्या बन गया इसका उच्चारण? तदष्ट भागो अपरा। ये नहीं होता तो क्या होता? परा माने उत्कृष्ट आयु, अपरा लग गया तो जघन्य आयु। तद अष्ट भागो, क्या संधि विच्छेद होगा? तद, फिर यहाँ से लिया अष्ट भागो अपरा, यानी कि ये जो ज्योतिषी देवों की उत्कृष्ट आयु बताई उसका अष्ट भाग, यानी कि जैसे एक सौ नब्बेवां भाग किया था जम्बू द्वीप का एक लाख योजन का, तो ऐसे यहाँ पे क्या कह दिया, इसका अष्ट भाग क्या होता है, यानी कि एक बटे आठ पल्य है ना, मतलब कि एक पल्य का आठवां भाग क्या बना, तद अष्ट भागो। तो तद अष्ट के लिए क्या संधि विच्छेद बनेगा, तद, तद माने उसका, अष्ट भागो, अपरा, उसका आठवां भाग जघन्य आयु होता है। किसकी जघन्य आयु बताई नहीं थी अभी तक? ज्योतिष देवों की जघन्य आयु नहीं बताई थी। भवनवासियों की सैंतीसवें नंबर सूत्र में जघन्य आयु कितनी बताई थी? दस हज़ार वर्ष।
दस हजार वर्ष।
व्यंतर देवों की भी बता दी थी अड़तीसवें नंबर के सूत्र में जघन्य आयु दस हज़ार वर्ष। नारकियों की भी बता दी थी जघन्य आयु सबसे कम से कम दस हज़ार वर्ष।
दस हजार।
ठीक है, अब क्या रह गए थे? ज्योतिष देव रह गए थे। तो इस सूत्र में यहाँ से रेफरेंस लेके बता दिया जिससे शब्द बचाए जाएँ। क्या अर्थ निकला? तद माने उसका। अब किसका? पिछले सूत्र से देख लो। पिछले सूत्र में क्या बताया? एक पल्ले <clears throat> अष्ट भागो माने आठवां भाग, अपरा माने जघन्य आयु, परा माने ये याद रखना है आपको उत्कृष्ट, और अपरा माने जघन्य। अगर ज्योतिष देवों में चले गए तो कम से कम कितने समय के लिए जाओगे? पल्य का आठवां भाग। <clears throat> ठीक है, <clears throat> इसको वर्षों में क्यों नहीं निकाला? क्योंकि अभी भी ये पल्य ही है, इससे ज्यादा है। व्यंतरों की जघन्य आयु और भवनवासियों की जघन्य आयु से पल्य का आठवां भाग बहुत ज्यादा हुआ, क्योंकि दस हजार वर्ष तो बहुत छोटे हुए और पल्य तो असंख्यात वर्षों का हो गया। तो ज्योतिष देवों की आयु, जघन्य आयु जो है वो व्यंतर और भवनवासियों से काफी अधिक होती है। ठीक है, क्या अर्थ निकला? अर्थात यहां लिख लें, ज्योतिष देवों की जघन्य आयु पिछले सूत्र में क्या बताई थी? एक पल्य से कुछ अधिक होती। उत्कृष्ट आयु की उनकी उत्कृष्ट आयु अर्थात एक पल्य का आठवां भाग होती है। अन्य शब्दों में क्या हुआ? एक बटे आठ पल्य है, है ना? अन्य शब्दों में कितनी हुई?
एक बटे आठ।
है ना? अन्य शब्दों में एक बटा आठ पल्य। ठीक है? पल्य का आठवां भाग। पल्य का आठवें भाग का वर्णन आपने एक बार पहले भी सुना है, जब हमने भोग भूमि का वर्णन किया था, है ना? जम्मू द्वीप में जब भूमियाँ बताई थी, उत्सर्पणी अवसर्पणी काल बताया था, तो क्या आया था? जब पल्य का, जब अवसर्पणी काल चल रहा है, उसका तृतीय काल चल रहा है, तो जब पल्य का आठवां भाग शेष रह जाता है, तब क्या होता है? <clears throat> कुलकरों का जन्म होता है। पहले कुलकर उत्पन्न होते हैं, वो धीरे धीरे अब भोग भूमि समाप्ति की ओर जब होती है, जब कल्प वृक्ष गायब होने शुरू हो जाते हैं, धरा पर चतुर्थ काल आने वाला होता है, तो एक एक करके चौदह कुलकरों की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार से अवसर्पणी काल में वर्णन आया है। जब क्या वर्णन आया है आपको याद रखना ये चीज, जब पल्ल का आठवां भाग शेष रह जाता है तब कल्प वृक्ष धीरे धीरे जो भोग भूमि में थे, जिनकी वजह से लोगों को कुछ काम नहीं करना पड़ता था, जो चाहो वो मिल जाता था, वो धीरे धीरे विलुप्त होने लग जाते हैं। तो एक एक कुल कर आके क्या करते हैं, वो जनता को, प्रजा को समझाते हैं, उनकी सीमा बांधते हैं, उनके कल्प वृक्षों को सीमा बांधते हैं, उनको रहने के लिए सीमा करते हैं, और धीरे धीरे आकर के जैसे इस काल में आया है नाभिराय भगवान तक अंतिम कुलकर हुए, उसके बाद उनके पुत्र आदिनाथ भगवान हुए, फिर भरत चक्रवर्ती हुए। ठीक है, अब ये तो हो गया <clears throat> किसमें, जब अवसर्पणी काल आता है। तो अब जब उत्सर्पणी काल आएगा तब क्या होगा? उत्सर्पणी काल में पहला काल कैसा है? छठम काल जैसा अवसर्पणी के। ठीक है, और भूल गए आप लोग, चलिए रिवाइज करा देते हैं जब चर्चा चली है तो। अवसर्पणी काल में नीचे की तरफ चलते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। और अवसर्पणी में कैसे होता है? छह के जैसा, ये प्रथम, फिर द्वितीय, फिर तृतीय, चतुर्थ, पांचवा और छठा। यहाँ पर ये कौन सा है? अवसर्पणी, ये है उत्सर्पणी। ठीक है, तो ये इक्कीस हजार वर्ष का है, ये भी इक्कीस हजार वर्ष का है, ये पंचम इक्कीस हजार वर्ष का है, ये भी इक्कीस हजार वर्ष का है। ठीक है, अब यहाँ पर धीरे धीरे क्या होगा? यहाँ जैसे तृतीय काल के बाद से आना प्रारंभ होते हैं, यहाँ पर क्या होते हैं? कुलकरों की उत्पत्ति जब इस काल में हज़ार वर्ष शेष रह जाते हैं। वहाँ क्या था? पल्य का आठवां भाग था और यहाँ पर जब द्वितीय काल खत्म होने वाला होगा, जब हज़ार वर्ष शेष रह जाएँगे, तब यहाँ पर कुलकरों की उत्पत्ति होती है। उनके जो भविष्य के कुलकर हैं, उनके भी सभी नाम तिलोय परिणति और तिलोकसार में दिए गए हैं। फिर उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा? एक एक करके तीर्थंकरों का आना प्रारंभ हो जाएगा। <clears throat> तो इस प्रकार से ये सिस्टम यहाँ पर चलता है। <clears throat> ठीक है? तृतीय काल के अंत में होगा, यहाँ पर यहाँ पर होगा, यहाँ पर उस प्रकार से। हज़ार वर्ष जब शेष रह जाएँगे मात्र। <clears throat> चलिए, आगे बढ़ते हैं। वर्णन आया तो आपको थोड़ा सा रेफरेंस याद दिला दिया। ये भी सभी इसी अध्याय में हमने देखा था। ज्योतिष देवों की कितनी निकली आयु? जल्दी बताइए। एक पल्य उत्कृष्ट और पल्य का आठवां भाग जघन्य। उसके बाद आपका इकतालीस नंबर का सूत्र हो गया इस अध्याय का। अब हम अंतिम सूत्र करने जा रहे हैं। उसका रेफरेंस आपको पहले भी एक बार दिया था, बयालीसवें नंबर का, याद है? बहुत अच्छी मेमोरी है आप लोगों की, बहुत अच्छी बात है। जब लोकांतिक देव का वर्णन किया था, कौन से स्वर्ग के? वेरी गुड, पंचम स्वर्ग।
ब्रह्म स्वर्ग
कहाँ जाना है आप लोगों को?
ब्रह्म स्वर्ग।
ब्रह्म स्वर्ग। क्यों जाना है? क्योंकि वहाँ पर अगर लोकांतिक देव बन गए तो कंफर्म टिकट है, एक भवावतारी आप हो सकते हैं। और आयु भी कंपैरिजन अगर करेंगे सर्वार्थ सिद्धि से तो काफी कम है, तो जल्दी आपको मोक्ष हो सकता है। <clears throat> लोकांतिका नामष्टौ, लोकांतिका नामष्टौ, लोकांतिका नामष्टौ। सागरोपमाणी सर्वेषाम, सागरोपमाणी सर्वेषाम। क्या अर्थ निकला इसका?
इसके साथ में आपको चार्ट निकालना पड़ेगा, जो हमारा सोलह स्वर्ग की आयु का चार्ट बनाया था, कल भी बनाया था ना, उसमें क्या लिखा था? पंचम स्वर्ग कौन से नंबर पे है? चार्ट देखिए आप, जल्दी से निकालिए। पहला क्या था युगल?
सौधर्म
सौधर्मीशान।
फिर सनत महेंद्र।
उसमें जघन्य कितनी थी और उत्कृष्ट कितनी थी?
एक पल दो सागर।
जघन्य कितनी है सौधर्मीशान में?
एक पल
एक पल। और उत्कृष्ट कितनी है?
दो सागर।
दो सागर। उसके बाद कौन सा था?
सनत कुमार महेंद्र।
सनत सनत कुमार
सानत कुमार माहेंद्र।
महेंद्र।
उसमें कितनी है? दो सागर प्लस
एक सागर।
एक समय।
एक समय। और उत्कृष्ट कितनी है?
सात सागर।
सात सागर। उसके बाद
ब्रह्म ब्रह्मोत्तर।
ब्रह्म ब्रह्म।
ब्रह्म ब्रह्मोत्तर। इसमें कितनी है?
सात सागर प्लस एक सागर।
सात सागर प्लस एक समय। अधिकतम कितनी है?
दस सागर।
दस सागर।
दस सागर। अब यहीं पर हम रुक जाएँगे। क्यों? क्योंकि लोकांतिक देव का वर्णन आ रहा है। लोकांतिक देव किसमें बताए थे?
ब्रह्म।
ब्रह्म। एक, दो, तीन, चार, पांच, यानी कि पांचवें नंबर का जो स्वर्ग है उसको क्या बोलते हैं?
स्वर्ग।
ब्रह्म स्वर्ग।
स्वर्ग।
यहां क्या कह रहे हैं? उत्कृष्ट आयु इन दोनों के लिए बोली ना, दस सागर।
हम्म।
और यहां क्या कह दिया? अब गलती हो गई क्या आचार्य महाराज से? लोकांतिका नाम अष्टौ सागरोपमाणी सर्वेशाम, क्या मतलब निकला? लोकांतिका, है ना। देखिए थोड़ा सा गलती हो गई क्या आचार्य महाराज से? लोकांतिका नाम, उसके बाद क्या कह दिया? अष्टौ सागरोपमाणी, है ना, अष्टौ सागरो पमाणी सर्वेषाम।
क्या अर्थ निकला इसका? लौकांतिक नाम के जो देव हैं। पहले क्या बताया था आपको सूत्र नंबर 24 में? ब्रह्म लोकालया लौकांतिका, यानी कि ब्रह्मलोक में लौकांतिक देव रहते हैं। यहाँ कह दिया कि ब्रह्मलोक की उत्कृष्ट आयु दस सागर की है, कम से कम आयु सात सागर एक समय की है। यहाँ क्या कह दिया कि लौकांतिक नाम के जो देव हैं, लौकांतिक नाम के देवों की अष्टौ सागरो प्रमाणी, अष्टौ माने आठ, सागर प्रमाणी माने प्रमाण, सर्वेशाम माने सभी की। ये क्या चक्कर है भाई? आई बात समझ में क्या कहना चाह रहे हैं? यहाँ सूत्र में कह दिया कि ब्रह्म स्वर्ग की उत्कृष्ट आयु दस और कम से कम सात, परंतु यहाँ कह दिया कि सभी की एक जैसी है, जैसे कि सर्वार्थ सिद्धि में सभी की तैतीस सागर की थी, तो यहाँ कह दिया कि ब्रह्म स्वर्ग में जो लोकांतिक देव हैं उनकी आठ सागर की आयु है। तो क्या कंफ्यूजन हो गया? कोई कंफ्यूजन रह गया आपको? क्या मतलब निकला इसका?
बाकी के देवों की इतनी
हाँ, आपको हमने जब चौबीसवां सूत्र कराया था तब भी लिखवा दिया था नोट में कि ब्रह्म स्वर्ग में दोनों प्रकार के देव रह सकते हैं एक ही स्थान पर। ठीक है, तो इससे ये रेफरेंस निकलता है कि ब्रह्म स्वर्ग के अंदर जो लोकांतिक नाम के देव हैं उनकी कैसी आयु है?
अच्छा
आठ सागर प्रमाण। और ब्रह्म स्वर्ग में अन्य देव भी हो सकते हैं, जैसे ब्रह्मोत्तर में देव हैं उनके केस में कैसी आयु चलेगी? सात सागर से लेके दस सागर तक। जो लोकांतिक देव होंगे उनकी क्या रहेंगे? वो ब्रह्मचारी की तरह रहेंगे, वो तीर्थंकरों के ज्यादा पंच कल्याणकों में भी नहीं जाएँगे, मात्र किसमें जाएँगे?
सब कल्याण
तप कल्याणक में। बाकी के देव जैसे ब्रह्मोत्तर के सौधर्म ईशान के देव हैं, सब जगह जाते आते रहेंगे। बाकी के देवों की देवियाँ भी होंगी। जो ब्रह्म स्वर्ग के अंदर मात्र लोकांतिक देव हैं उनकी देवी इत्यादि नहीं होती, वो ब्रह्मचारियों की तरह रहते हैं, द्वादशांग के पाठी होते हैं और वो एक भवतारी होते हैं।
और एक भक्त
ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये अच्छे से समझना है <clears throat> कि कोई गलती नहीं करी आचार्य महाराज ने, वहाँ पर पहले दस सागर बता दिया और यहाँ आठ सागर बता दिया, ऐसा नहीं है। ठीक है, अब क्या अर्थ निकला इसका? अर्थात लोकांतिक नाम के देवों की सभी की आयु एक समान आठ सागर प्रमाण होती है। अर्थात लोकांतिक नाम के देवों में सभी की आयु आठ सागर प्रमाण होती है। लोकांतिक देव कहाँ रहते हैं? ब्रह्म स्वर्ग के अंदर, है ना। नोट, उनमें जघन्य और उत्कृष्ट का भेद नहीं होता। ठीक है, कहां पे रहते हैं लोकांतिक देव? पंचम स्वर्ग ब्रह्म स्वर्ग में रहते हैं। ये देव पंचम स्वर्ग ब्रह्म में रहते हैं।
अन्य देवों के साथ।
वहां लोकांतिक देव के अतिरिक्त अन्य देव भी रहते हैं। अब यहां पर हम <clears throat> एक छोटा सा रेफरेंस के लिए बना लेंगे, ये मिटा दें आपको, जिससे आपको चार्ट से अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। ब्रह्म में, ब्रह्म स्वर्ग में दो तरह के देव हुए। अगर लोकांतिक में तो उनकी आयु कैसी है?
आठ सागर।
आठ सागर एक समान। ठीक है, और अगर अन्य देव हैं,
तो फिर सात सागर एक समय से दस सागर।
हाँ, तो उसमें क्या होगा? जघन्य भी होगी और उत्कृष्ट भी होगी।
और
जघन्य कितनी है? सात सागर प्लस
एक समय।
और उत्कृष्ट कितनी है?
दस।
दस सागर। इनमें दोनों प्रकार से चलेगा। अब ऐसे ही ब्रह्मोत्तर स्वर्ग अगर देखेंगे, ये कौन सा है? छठा वाला। इसमें दो भेद नहीं है, इसमें सभी देवों की कैसी रहेगी?
सात सागर प्लस एक समय से दस सागर।
जघन्य सात सागर प्लस एक समय, और उत्कृष्ट कैसी रहेगी?
दस सागर।
दस सागर। मात्र लोकांतिक देवों के देवियाँ नहीं होती हैं एक ही स्थान पर, और इनके अन्य देवों के देवियाँ इत्यादि सब होगा, जिनके लिए हमने वहाँ पर <clears throat> क्या बताया था, जो लेश्या भी बताई थी, काम सेवन वाला भी हमारा था, <clears throat> है ना, किस प्रकार से ऊपर ऊपर के स्वर्गों में काय प्रविचारा, आ ऐशानाथ, शेषा स्पर्श रूप शब्द मन प्रविचारा, तो वो अन्य देवों के रेफरेंस में ऊपर ऊपर के स्वर्गों में धीरे धीरे काम सेवन की प्रवृत्ति भी कम होती चली जाती है। तो यहाँ पर मात्र इनके वह सब नहीं रहता। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका इति तत्त्वार्थ सूत्रे चतुर्थ अध्याय समाप्त हुआ। कैसा लग रहा है आपको? ठीक है, आ गया समझ में बढ़िया से। चलिए अब आज समय है अभी कक्षा में, तो पंचम अध्याय आज ही आपका प्रारंभ करते हैं। पंचम अध्याय में अजीव तत्व का वर्णन किया गया है। पहले अध्याय में तत्व कितने बताए थे?
सात।
सात तत्व, याद है ना आपको अभी तक? बहुत बढ़िया। जीव, अजीव, आश्रव, संवर, है,
संवर निर्जरा नहीं
बंध, संवर, निर्जरा, मोक्ष। ठीक है, सिस्टम से चलेंगे, ये नहीं है सीधे पहले मोक्ष हो गया फिर आश्रव हो रहा है। तो इस प्रकार से सात तत्व बताए गए थे। तो उन्हीं सात तत्वों को धीरे धीरे अलग अलग तरीके से आचार्य महाराज ने क्या किया है, अलग अलग सूत्रों में बांटा है। <clears throat> यहाँ से मिटा दें, ये लिख लिया आपने। चलिए पंचम अध्याय शुरू करते हैं। <clears throat> आज आपका यहाँ भी मिटा दें ये।
पूरा मिटा दो।
चलिए,
और ये भी पूरा।
अथ पंचमो अध्यायः। अथ आज से आपका पंचमो अध्यायः ये प्रारंभ हो रहा है।
पाँचवें अध्याय में अजीव तत्व का अब वर्णन प्रारंभ हो रहा है। जीव के बाद क्या बोला? जीवा जीव तत्व में, यानी जीवा जीवाश्रव बंध संवर निर्जरा मोक्ष। ठीक है? तो उसमें से अजीव तत्व के वर्णन के लिए अब ये अजीव क्या होता है उसको अब धीरे धीरे यहाँ पर समझाएँगे। पुद्गल क्या होते हैं, है ना, द्रव्य क्या होते हैं, धर्म अधर्म क्या होते हैं, इन सब का वर्णन आज से प्रारंभ होने जा रहा है। बहुत ही अच्छा अध्याय है, बहुत ही सिस्टमेटिक है। और अब तक हमने स्वर्ग नरक का वर्णन सीख लिया। पहले अध्याय में मुख्य रूप से क्या तत्वों इत्यादि की चर्चा करी, दूसरे अध्याय में आत्मा के भावों की चर्चा करी, है ना, किस प्रकार से परिणाम होते हैं, आत्मा के कैसे भाव चलते हैं, छायोपशमिक भाव, छायिक भाव, मिश्र भाव, उससे रेफरेंस ले लेके दूसरे अध्याय में बढ़े। तीसरे चौथे अध्याय में पूरे की पूरे तीन लोक का वर्णन आया। क्यों इसको जीव के अंदर लिया? क्योंकि इस पूरे तीन लोक में जीव रहते हैं। पूरे ब्रह्मांड के बारे में हम कहाँ से आए हैं, हम कहाँ जा सकते हैं, पूरी चर्चा उसमें बहुत डिटेल में करी। अब वर्णन शुरू हो रहा है अजीव तत्व का। शुरू करें पहले पहला सूत्र, तो धीरे धीरे आपको समझ में आएगा कि क्या आचार्य महाराज यहाँ पर कहना चाह रहे हैं, क्यों अलग अलग अध्यायों में इन चीजों को बांटा गया है। अजीव काया धर्मा धर्माकाश पुद्गला, पहला सूत्र लेंगे अगले चैप्टर के लिए। आप लोग अपनी नोटबुक में अगले पेज से प्रारंभ कीजिएगा, ठीक है। अजीव काया, फिर क्या लिखा? धर्मा धर्माकाश पुद्गला, धर्मा धर्माकाश पुद्गला। नींद तो नहीं आ रही आप लोगों को? सोना नहीं है क्लास में? अजीव काया धर्मा धर्माकाश पुद्गला। बोलिए सब लोग, हम इतनी दो तीन बार इसलिए बोलते हैं जिससे आप लोग भी उसको दोहराएँ साथ साथ। क्या संधि विच्छेद निकला इसका? अजीव काया, अजीव होता है, काया होती है, कायवान, है ना। धर्म, धर्मा धर्मा लिख दिया तो क्या बन गया? फिर धर्म में से यहाँ से अ निकाल लिया तो क्या बन गया? अधर्म। फिर यहाँ से आ निकाल लिया तो क्या बना? आकाश। फिर पुद्गला।
ये शब्द आप बहुत बार सुनते हैं। अजीव, काया, धर्म, अधर्म, आकाश और पुद्गल, ये चार प्रकार की चीजें होती हैं जो कैसी होती हैं? अजीव होती हैं, जिनमें आत्मा नहीं होती। जीव माने जीव है, आत्मा है, है ना, जिसमें सुख दुख की अनुभूति हो रही है, जिसका जन्म मरण बाद में हो रहा है, वो रूप बदल रही है। आत्मा के ऊपर जो शरीर है वो क्या है? पुद्गल है। तो पुद्गल, आकाश, अधर्म और धर्म, ये सब क्या है? अजीव हैं। और काया माने कायवान है, यानी कि कायवान का जो अर्थ है वो क्या कहलाता है? बहुत प्रदेशी हैं, उनके बहुत सारे प्रदेश हैं, कायावान हैं, है ना, काय लिए हुए हैं, बहुत प्रदेशी हैं, उन वो स्थान घेरते हैं। पुद्गल जो द्रव्य है, ठीक है। कौन कौन से हुए अजीव बताओ? धर्म, संधि विच्छेद किया, अधर्म, आकाश और पुद्गल। अब इस अध्याय में धीरे धीरे इन सब की चर्चा की जाएगी। धर्म क्या होता है, अधर्म क्या होता है। धर्म अधर्म ये वो वाले धर्म अधर्म नहीं है कि ये व्यक्ति किसी रिलीजन को मानता है तो धार्मिक हो गया, ये व्यक्ति किसी भगवान को नहीं मानता तो ये आधार्मिक हो गया। इनकी बात यहाँ पर नहीं है। कई शब्दों के कई अर्थ होते हैं। जो तत्त्वार्थ सूत्र में जो धर्म अधर्म का अर्थ कहीं पर भी आएगा वो रिलीजन से या भगवान ईश्वर को मानने से नहीं है। यहाँ धर्म का क्या मतलब है बताइए? आपने बहुत बार प्रवचनों में सुना भी होगा, नहीं सुना? धर्म का अर्थ होता है जो जीव और पुद्गल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में सहायक हो। क्या बोला? जो किन किन को? जीव को, यानी कि आत्मा को, और दूसरा किसको? पुद्गल को, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में सहायक हो, तो उसे क्या बोलते हैं? धर्म द्रव्य। क्या बोलते हैं? इसका उदाहरण क्या लेते हैं, आगे के अध्याय में आएगा, लेकिन यहाँ रेफरेंस है तो इसलिए आपको बैकग्राउंड के लिए थोड़ा सा बताना पड़ रहा है। जैसे कि रेल की पटरी होती है, अब रेल एक स्थान पर खड़ी है, उसके लिए सहायक क्या है? रेल की पटरी उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाएगी। जैसे कि बिजली है, इलेक्ट्रिसिटी है, उस इलेक्ट्रिसिटी को आपके ट्रांसफार्मर से लेके आपके घर तक आना है तो कौन लेके आएगा?
तार लेके आएगा। उस बिजली को लेकर आ रहा है, तार लेकर आ रहा है, तो क्या हो गया? एक तरह से जो चीज एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसी की सहायता से आ रही है उसे क्या बोलेंगे?
धर्म
धर्म द्रव्य। उसके बाद अधर्म द्रव्य क्या होता है?
जो रुकने में सहायक हो।
जो जीव और पुद्गल को एक स्थान से ले जाकर दूसरे स्थान पर ला करके रोक दे। जैसे कि स्टेशन आ गया तो वो क्या हो गया, अब ट्रेन वहाँ पर आकर रुक गई, है ना, तो रोकने में सहायक हो गया, है ना। आपका घर आ गया तो बिजली के तार ने वहाँ पे लाके जब लाइट लग गई, बल्ब जल गया, तो वहाँ पर वो इलेक्ट्रिसिटी आकर बल्ब में रुक गई, पंखे में रुक गई, कूलर में रुक गई, तो वहाँ पर रुक गई। तो जो रोकने में सहायक हो उसे क्या बोलेंगे?
अधर्म
अधर्म द्रव्य। जो चलने में सहायक हो उसे क्या बोलेंगे?
धर्म
धर्म द्रव्य। इन्हीं दो द्रव्यों की वजह से इस तीन लोक का जो नक्शा बताया था वहाँ तक जीव और पुद्गल कहीं भी चले जाते हैं, कहीं भी रुक जाते हैं, ठीक है। इसके बाहर ये दो द्रव्य नहीं है, तो इसलिए न जीव जा सकते न पुद्गल जा सकते। जो तीन लोक का आपका नक्शा है, पुरुषाकार हमने कई बार बनाया ना, जो जैन का निशान भी है, हमारा लोगो भी बनता है, तो वहाँ तक ये धर्म द्रव्य भी होते हैं और अधर्म द्रव्य भी होते हैं, जिनकी वजह से एक कोई भी जीव मरण को प्राप्त करके कहीं पर भी पहुँच सकता है, है ना, दूसरा शरीर धारण कर सकता है बिना मरण को प्राप्त किए भी। हमारा मन करे हम यहाँ से वहाँ जाएँगे तो किसकी वजह से जाएँगे? क्योंकि इस पूरे कमरे में भी क्या है, धर्म द्रव्य है। और दूसरे जगह जाके रुक जाएँगे, क्यों रुक जाएँगे? क्योंकि अधर्म द्रव्य भी है, है ना। हम यहाँ खड़े हैं और यहाँ से चल के अगर हम यहाँ आ रहे हैं तो किसकी वजह से आ रहे हैं?
धर्म
धर्म द्रव्य की भी सहायता ली और रुकने में हमने अधर्म द्रव्य की भी सहायता ली।
और अधर्म। और सेवन्थ वाले में आकाश की भी ली।
हाँ, तो वो भी आएगा अभी वर्णन। <clears throat> इसके बाद आकाश। आकाश का क्या मतलब है?
जो हमें स्थान
हाँ, जो हमें स्थान दे। आप लोगों ने पहले बहुत क्लासेस अटेंड करी हैं, इसका मतलब वेरी गुड। आकाश क्या होता है? जो इनको स्थान देता है, जो पूरा की पूरा ये जो आकाश है तीन लोक तक, है ना। हमने पहले भी बताया था, जैसे आपने कहीं आप ग्राउंड पे बैठे हुए हैं जहाँ पर छत नहीं है, खुले आसमान के नीचे आप बैठे हैं, तो आकाश कहाँ से प्रारंभ होगा? मान लीजिए आप यहाँ पर हैं ग्राउंड में और ये पूरा आकाश है, तो आकाश कहाँ से माना जाएगा?
ऊपर से नीचे
यहाँ से माना जाएगा। और फिर आपने इस पे बिल्डिंग बना ली एक, और बिल्डिंग की छत पे बैठे हैं यहाँ पर, तो आकाश कहाँ से आप मानोगे?
ज़मीन से ही।
सबसे नीचे से ही।
यहाँ से मानोगे या यहाँ से मानोगे?
नीचे से ही।
नीचे से ही, क्योंकि आकाश में ही तो आपने बिल्डिंग बनाई है। तो आकाश तो सब जगह है, वो तो हम कहने में बोल देते हैं कि ऊपर आसमान है, लेकिन चाहे आप कुछ भी बना लें, चाहे आप ज़मीन खोद के बनाएँ या ज़मीन के ऊपर बनाएँ, सभी जगह पूरे की पूरे तीन लोक में जितनी भी पृथ्वियाँ हैं, जितने भी स्वर्ग आदि के विमान हैं, जितने भी ज्योतिष के विमान हैं, चाहे सुमेरु पर्वत हो, सब जगह आकाश द्रव्य है। उस आकाश ने स्थान दिया है रहने का, उसका हमारे ऊपर उपकार है। आपने कहीं मकान बनाया, कहीं दुकान बनाई, घर बनाया, मंदिर बनाया, तो किसके अंदर बनाया? आकाश के अंदर। चाहे इस कमरे में भी जो खाली स्थान है वो सब क्या है? वो आकाश ही है। ठीक है, ऐसे ही पुद्गल। पुद्गल क्या होता है? जो भी हमें दिखाई दे, सुनाई दे, महसूस हो, वो सब क्या है? पुद्गल हैं, जिसमें स्पर्श, रूप, रस, गंध, वर्ण होते हैं। वो सब पहले आपको कराया हुआ है, फिर से आएगा, है ना। ये पेन क्या है? पुद्गल है। आप हमें देख पा रहे हैं कैसे? हम क्या हैं इस समय? पुद्गल हैं। हम आपको देख पा रहे हैं कैसे? आपका पुद्गल देख पा रहे हैं। आत्मा को कोई देख सकता है क्या? आत्मा अंदर होती है, उसको कोई भी नहीं देख सकता, है ना। धर्म को कोई देख सकता है क्या? धर्म को भी नहीं देख सकते, अधर्म को भी नहीं देख सकते। ये सब ज्ञान का विषय है। आकाश को भी देख सकते हो क्या? आकाश तो खाली है, वो तो हम एक ज्ञान का विषय है कि ये आकाश है, परंतु इस संसार में जितना भी कुछ दिखाई दे रहा है, हमारे शब्द आप तक पहुंच रहे हैं, क्या है ये शब्द? क्या है? पुद्गल हैं। जो हम सुन रहे हैं वो क्या है? पुद्गल हैं। स्पर्श, रूप, गंध, शब्द, वर्ण, ये सब पुद्गल हैं। छाया भी पुद्गल है, प्रकाश भी पुद्गल है, है ना। कोई चीज गर्म हो रही है वो भी पुद-, सब चीज पुद्गल है। ठीक है, जितना भी आपको, जितने भी मनुष्य दिखाई दें, जानवर दिखाई दें, पशु पक्षी दिखाई दें, कीड़े मकोड़े दिखाई दें, वो सब क्या दिखाई दे रहे हैं? सब पुद्गल दिखाई दे रहे हैं। परंतु चलते हुए जो शरीर इत्यादि हैं जीवों के, वो उनके अंदर आत्माएं हैं, आत्मा के ऊपर पुद्गल शरीर है, वो दिखाई देता है। ठीक है, तो पुद्गल भी क्या है? अजीव है। जो दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है, उसमें कोई आत्मा नहीं है। तभी तो अब मरण हो गया तो पुद्गल को तो जला देते हैं, दफना देते हैं, आत्मा तो निकल गई।
नहीं पर अगर हम भी पुद्गल है तो फिर फिर जीव है हम तो जीव हैं।
सब पुद्गल है, उसके अंदर जीव है। यहीं पर जैन धर्म और अन्य धर्मों में भेद आता है। अन्य धर्मी क्या कहते हैं? शरीर को ही आत्मा मानते हैं। जैन धर्म क्या कहता है? शरीर अलग है, आत्मा अलग है। तभी तो मोक्ष की प्राप्ति के लिए बात कर रहे हैं कि आत्मा को मोक्ष होगा, शरीर को नहीं होगा। अन्य धर्मी शरीर के मरण को ही आत्मा का मरण मानते हैं। यहाँ पर शरीर का मरण आत्मा का मरण नहीं होता। आत्मा बार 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 रूप लेती है। चौरासी लाख योनियों में अगर संसारी है और मुक्त हो जाती है तो वो आत्मा सिद्ध शिला पर पहुंच जाती है। तो इस पूरे अध्याय में जो पहला सूत्र है इसी पर धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे। इन्हीं के बारे में जो आपको बैकग्राउंड बताया है उनके धीरे धीरे करके डिटेल में अर्थ किए जाएंगे।
अजीव और पुद्गल में क्या डिफरेंस होता है?
अजीव के अंदर पुद्गल है, ये चारों अजीव हैं, धर्म, अधर्म, आकाश और पुद्गल। अजीव जिसमें जीव नहीं है, ठीक है। अभी आएगा आगे कि छह द्रव्य हैं, अगले सूत्र में आने वाला है, उनमें से खाली पहला जो द्रव्य है जीव, उसके अलावा सारे के सारे अजीव हैं। जिसमें आत्मा नहीं है वो सब अजीव है, ठीक है। अजीव के अंदर भेद है पुद्गल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अजीव मतलब क्या हुआ? वही लिखवा रहे हैं जो आपका प्रश्न है। अजीव, दूसरा काया, तीसरा धर्म, फिर संधि विच्छेद किया तो क्या बना? अधर्म।
आकाश
उसके बाद आकाश
आकाश और फिर पुद्गल।
और फिर अंत में पुद्गला। यहां पर ये आपको बस धर्म अधर्म याद रखना है कि धर्म अधर्म जो संसार में हम धर्म अधर्म सुनते हैं वैसा इसका अर्थ नहीं है। यो जीव को चलाने में सहायक हो जीव पुद्गल को, वो धर्म द्रव्य, और जो रुकने में सहायक हो वो अधर्म द्रव्य, ठीक है। इसमें कई शास्त्रों में मछली का भी उदाहरण आता है कि मछली है एक समुद्र के अंदर या नदी के अंदर, या आपने कोई पूल बनाया हो उसके अंदर, अब उसमें ऊपर से लेके नीचे तक पानी है, पूरे में भरा हुआ है। मछली जब चाहे तो ऊपर पहुंच जाएगी, जब चाहे नीचे पहुंच जाएगी, उसका मन करे बीच में रुकना है तो वो बीच में भी रुक सकती है, है ना। नीचे जाके रुकना है तो नीचे रुक गई, और नीचे तले में जा, ऐसा नहीं है कि ऊपर से गिरेगी तो सीधे नीचे ही जाएगी। तो वो कहीं पर भी रुक सकती है जहां उसका मन करे। मछली चाहे तो ऊपर से झरना गिर रहा है, उसका मन करे तो ऊपर से गिरते हुए झरने पे भी ऊपर चढ़ जाती है। तो इसलिए धर्म अधर्म में कई जगह मछली का उदाहरण भी आपको पुस्तकों में मिलेगा, ठीक है। तो वहां पर जल जो है उसको चढ़ने में भी सहायता दे रहा है, उतरने में भी और रुकने में भी।
तो जल धर्म और धर्म दोनों हो गया।
सब सब जगह पूरे तीन लोक में धर्म द्रव्य भी है, अधर्म द्रव्य भी है। यहाँ से कोई मच्छर है, उसका मन किया यहाँ आके उड़ के रुक गया, तो रुकने में भी वो ये सारे की सारे द्रव्य उसको सहायता देते हैं, दोनों द्रव्य, जीव और पुद्गलों को। अजीव का मतलब जिसमें आत्मा नहीं है, जीव रहित। जीव माने आत्मा या चित्त भी बोलते हैं इसको, रहित। उसे क्या बोला? इन सब में आत्मा है क्या? धर्म में भी आत्मा नहीं है, अधर्म में भी नहीं है, आकाश में भी नहीं है और पुद्गल में भी नहीं है। तो इनके अलावा ये सब क्या रह गए? ये सब अजीब हैं। काया माने कायवान, इसका दूसरा अर्थ आता है बहुत प्रदेशी, यानी कि इनके आकाश के जैसे बहुत सारे प्रदेश होते हैं। ठीक है, आकाश में क्या है? बहुत प्रदेशी है।
मतलब परमाणु वाला।
हाँ, जैसे ये सारे एक असंख्यात प्रदेश आपको बताए थे पूरे के पूरे तीन लोक में, क्योंकि आकाश है तो उसके बहुत प्रदेश हैं, छोटे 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 छोटे, जिसका दोबारा हिस्सा नहीं किया जा सकता। एक प्रदेश पे कोई भी पुद्गल का कण जितना रहता है उसको अणु कहते हैं। वो आगे किसी अध्याय में सारी चर्चा धीरे धीरे करेंगे। यानी कि ये जो अजीव हैं, जीव रहित, वो कैसे हैं? कायवान हैं और बहुत प्रदेशी हैं, इनके बहुत सारे प्रदेश होते हैं। धर्म, धर्म द्रव्य यानी कि धर्म, अभी आगे चर्चा इसकी करेंगे, धर्म का मतलब क्या होता है वो अभी रेफरेंस में आपको बता दिया है, जो जीव और पुद्गल को चलाने में सहायक हो। अधर्म माने अधर्म और आकाश, और पुद्गला माने पुद्गल। ये चारों क्या हैं? ये चारों अजीव कहलाते हैं, है ना। इसका अर्थ करेंगे यहाँ पर, ये मिटा दें, अर्थात
नीचे वाला जो कोई वस्तु होगी तो वो अजीब होगी कि पुद्गल होगी? जैसे पेन है तो पेन अजीब हुआ
अरे अजीब भी हुआ पुद्गल भी हुआ, अजीब का ही भेद है पुद्गल, है ना। अजीब के अंदर कई चीजें हैं। पेन है, इन्होंने पूछा कि पेन अजीब है या पुद्गल? पेन पुद्गल है और पुद्गल अजीब होता है, है ना। अजीब का भेद है ये, है ना। अभी लिख रहे हैं भाई, जैसे अजीब के कई भेद हैं तो उसमें ये चार भेद हैं जो इस सूत्र में बताए, ठीक है। अजीब का एक भेद क्या हुआ? धर्म, अधर्म, आकाश और पुद्गल, इस सूत्र के हिसाब से, ठीक है। अजीब में क्या क्या बताए? धर्म, अधर्म,
अधर्म आकाश
आकाश और पुद्गल। एक और अजीव का होता है काल, वो इस अध्याय में अंत में उसको लेंगे, लेकिन वो भी अजीव का ही भेद होता है। इस सूत्र में अभी इन चार की चर्चा यहाँ पर करी गई है। इनके अलावा काल भी होता है, जो छह द्रव्यों में से एक होता है। जो समय है वो भी क्या है, उसमें भी आत्मा नहीं है। जो चाहे उत्सर्पणी काल हो, अवसर्पणी काल हो, है ना, घंटे चेंज हो रहे हैं, उसमें भी आत्मा है क्या? नहीं है। ये पूरा की पूरा संसार अरिहंत भगवान की वाणी से छह द्रव्यों में विभक्त है। इनके अलावा कोई सातवां द्रव्य नहीं होता। सारे की सारी चीजें संसार की इन छह द्रव्यों में आ जाती हैं। पहला द्रव्य क्या है? जीव यानी कि आत्मा। चार ये हो गए और एक अंत में काल। ठीक है, चलिए पहले इसका अर्थ लिखते हैं। इस सूत्र का अर्थ क्या है? अर्थात अजीव, धर्म अधर्म, आकाश और पुद्गल, अर्थात धर्म अधर्म, आकाश और पुद्गल, ये सब कैसे होते हैं? अजीव। अजीव का मतलब चित्त रहित होते हैं, चैतन्य रहित होते हैं। अजीव अर्थात उनमें चेतना नहीं होती, अर्थात चित्त माने क्या होता है? चैतन्य, चेतना रहित, चैतन्य रहित होते हैं। और कैसे हैं? और ये चारों कायवान होते हैं। कायवान अथवा कायवान क्या, क्या और दूसरा क्या मतलब है?
बहुत प्रदेश
कायवान अर्थात बहुत प्रदेशी होते हैं, उनके बहुत सारे प्रदेश होते हैं, बहुत प्रदेशी होते हैं। ठीक है, इस सूत्र में अभी इतना बताया गया है। यहां आप नोट में लिख सकते हैं कि द्रव्य छह हैं, जिनमें से एक जीव और एक काल भी है, लेकिन यहां पर जो कायवान वाली बात करी है उस रेफरेंस में इन चार को लिया है, इसलिए यहां पर काल को नहीं लिया, क्योंकि अजीब तत्व का वर्णन कर रहे हैं और साथ में किसका अभी इस सूत्र में जो बहुत प्रदेशी वाले हैं। ठीक है, नोट में हम लिखेंगे क्या क्या लिखेंगे? एक तो जो आपने आकाश के लिए पूछा था बहुत प्रदेशी का क्या मतलब है, वो भी लिखेंगे। और नोट में आप लिख सकते हैं द्रव्य छह होते हैं। आगे आएगा वैसे ये सब वर्णन एक एक करके अगले अगले सूत्रों में। कौन कौन से हैं द्रव्य छह? जीव,
अजीब।
अजीव के अंदर ये भेद है, बोलने में आ जाता है अजीव को पुद्गल, लेकिन वास्तव में हम कैसे लिखते हैं? अगर सही सही तरीके से लिखेंगे तो जीव पुद्गल, धर्म अधर्म,
आकाश और काल।
आकाश
और काल।
और काल, ये आपको याद करने हैं छह। अब इनको अगर दो पार्ट में बांटना है तो कैसे बांटते हैं? जीव और दूसरा
अजीब।
अजीव। जीव का तो जीव हो गया, अजीव के कितने हो गए? जीव तो एक ही है, और अजीव के अंदर पुद्गल, धर्म,
अधर्म।
अधर्म, आकाश और काल।
आकाश और काल।
इस सूत्र में काल के अलावा चार का वर्णन किया है। यहाँ यह नहीं लिखा कि द्रव्य चार हैं या अजीव केवल यही चार होते हैं, ऐसा नहीं लिखा। यहाँ अजीव ये चार हैं और साथ में ये कायवान है, है ना। काल को नहीं लिया क्योंकि काल बहुत प्रदेशी नहीं है, काल का कोई प्रदेश नहीं है, वो तो समय है, वो समय धीरे धीरे करके बढ़ रहा है। इन सबके क्या हैं? बहुत प्रदेशी हैं, क्योंकि धर्म भी क्या है, उस तीन लोक के अंदर है, तो उसके भी प्रदेश हैं, तभी तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाके चला रहा है। आकाश के भी प्रदेश हैं, अधर्म के भी प्रदेश हैं, और जो पुद्गल है, मान लीजिए जो पेन है, इसमें बहुत सारे प्रदेश हैं, बहुत सारे परमाणु हैं, हिस्से हैं, परंतु काल क्या है वो बहुत प्रदेशी नहीं है, इसलिए उसको यहाँ पर इस सूत्र में नहीं लिया। इस सूत्र में किसकी चर्चा करी है? इन चारों की, पुद्गल, धर्म, अधर्म और आकाश, ये चारों एक तो अजीव के भेद हैं, और ये चारों कैसे हैं? कायवान हैं, यानी बहुत प्रदेशी हैं। ठीक है, अब यहाँ पे लिख सकते हैं बहुत प्रदेशी का क्या मतलब है? एक अणु जितना पुद्गल का एक अणु है ना, किसी भी पुद्गल का, पुद्गल का पुद्गल का एक अणु जितना स्थान घेरता है। मान लीजिए अभी जैसे एक पॉइंट लगाया, इससे भी बहुत सूक्ष्म एक अणु होता है। एक अणु इतना छोटा है जो हमें चक्षु इंद्रियों से दिखाई भी नहीं देगा, है ना? तो उतना छोटा हिस्सा जितना स्थान घेरेगा उसे हम इस आकाश का एक प्रदेश बोलेंगे, है? यानी जैसे समय बोला था जिसका दोबारा कोई हिस्सा ना किया जा सके उसे एक समय, ऐसे ही जितना छोटा स्थान जिसका दोबारा भाग नहीं किया जा सकता उसे क्या बोलते हैं? एक प्रदेश। वर्तमान में क्या है, जैसे भारत के हिस्से करे भाई तीस प्रदेश बन गए, उसके अंदर भी फिर जिले बन गए, फिर है ना और छोटे छोटे शहर बन गए, फिर कस्बे बन गए, फिर गांव बन गए, फिर गलियां बन गई, फिर मोहल्ले बन गए, फिर मकान नंबर बन गए, फिर मकान में भी फ्लैट नंबर बन गए, फिर उसमें भी कमरा नंबर बन गए, उसमें भी ऐसे धीरे धीरे करते हैं। ये तो एक बड़ी दृष्टि से प्रदेश बना दिया। लेकिन अगर सूक्ष्म दृष्टि से देखेंगे तो छोटा भी एक प्रदेश ही है। प्रदेश माने भाग, एक हिस्सा, किसी का भी आप छोटा, अब छोटा सा कोई देश है, भारत तो बहुत बड़ा है, छोटे से देश में तो छोटे से गली को एक प्रदेश बोल देंगे, है ना। <clears throat> अब कई कंट्री हैं, एक वेटिकन नाम का कंट्री है, बहुत ही छोटा कंट्री है, तो उसमें कैसे करेंगे कि उसमें छोटे छोटे अगर प्रदेश बनाने हैं तो जो आपके मान लीजिए गली मोहल्ले हैं वही एक प्रदेश हो गए, ठीक है। तो पुद्गल का जितना इसका भी छोटा अणु जितना स्थान घेरता है उसे क्या कहते हैं? एक प्रदेश कहते हैं। अब चूंकि इन सब में बहुत सारे प्रदेश होते हैं तो इसलिए क्या कहलाता है? बहुत प्रदेशी कहलाता है, है ना। अन्य अणुओं से मिलकर, अब ये बहुत इसका जो अंतिम हिस्सा होगा इसके बहुत टुकड़े कर दिए जाए, असंख्यात टुकड़े, तो जो अंतिम टुकड़ा निकलेगा वो क्या कहलाएगा? एक प्रदेशी, जिसका दोबारा हिस्सा नहीं कर सकते। अब इसमें क्योंकि बहुत सारे हिस्से कर दिए तो सब मिला के क्या कहलाएंगे? बहुत प्रदेशी, है ना। अन्य अणुओं के साथ मिलकर क्या बन जाता है? अन्य अणुओं से मिलकर, है ना, पुद्गल
वो प्रदेश क्या
बहुत प्रदेशी,
कहलाता है।
हाँ, <clears throat> हो जाता है। इसी प्रकार से ये जो चार द्रव्य बताए, धर्म, अधर्म, आकाश, ये तीनों भी क्या हैं? बहुत प्रदेशी हैं। इसी प्रकार धर्म, अधर्म और आकाश भी बहुत प्रदेशी है, यानी कि कायवान है। पुद्गल भी बहुत प्रदेशी है और ये यहाँ से है। पुद्गल का एक अणु जितना स्थान गिरता है उसे एक प्रदेश कहते हैं। उसके बाद सब मिलके क्या हो जाते हैं, बहुत सारे पुद्गल के अणु मिल गए एक साथ, एक साथ बहुत सारे मिल गए तो बहुत प्रदेशी हो गए। और इसी प्रकार से धर्म अधर्म आकाश भी बहुत प्रदेशी होते हैं। इस वाले सूत्र में अभी काल की चर्चा नहीं करी गई है। ठीक है, अगला सूत्र भी देखते हैं आज। <clears throat> थोड़ी सी क्लास में रह गया है समय क्योंकि इसी के रेफरेंस में है। मिटा दें यहाँ से। छोटा सा सूत्र है अगला। सब चीजें एक दूसरे से लिंक हैं, आपको बहुत अच्छे से समझनी है और उनको समझ समझ के याद करने का प्रयास करना है। दूसरा छोटा सा सूत्र है द्रव्याणी। क्या सूत्र है? द्रव्याणी। ये सभी क्या हैं? द्रव्य भी हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि केवल यही सारे द्रव्य हैं। जैसे इन्होंने पूछा था कि पुद्गल और अजीब में क्या मतलब है, क्या पुद्गल ही अजीब है? पुद्गल अजीब है, लेकिन पुद्गल ही अजीब नहीं है। अजीब के अंदर अन्य भी चीजें हैं। ऐसे यहाँ पे बोला ये सभी तो चारों द्रव्य हैं, लेकिन ये मत कहिएगा कि यही चारों द्रव्य हैं। इन चार के अलावा दो द्रव्य और हैं जो जीव भी है और काल भी है, परंतु ये चारों तो द्रव्य के अंदर आ गए ना। तो इस सूत्र का यही मतलब है, इससे कंफ्यूज नहीं होना है, है ना। कई लोग ये सोचते हैं सूत्र का मतलब कि यहाँ पर तो तत्त्वार्थ सूत्र ने आचार्य महाराज ने चार ही द्रव्य बताए हैं और कई जगह छह द्रव्य बताए हैं, तो कोई गलती हो गई क्या? नहीं, वो उस सूत्र के रेफरेंस में है कि ये चार तो द्रव्य ही हैं, बाकी के भी द्रव्य हैं। द्रव्याणी माने द्रव्य हैं, द्रव्य हैं अर्थात जो पिछले सूत्र में चार चीजें बताई, कौन कौन सी बताई? धर्म, अधर्म, है ना, आकाश और पुद्गल, चार बताए ना। अर्थात धर्म, अधर्म, आकाश और पुद्गल।
द्रव्य हैं, है ना। अब द्रव्य क्या होता है, है ना, यहाँ नोट में हम लिख सकते हैं पहले तो कि इनके अलावा भी द्रव्य होते हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि द्रव्य मात्र यही चार हैं। यहाँ आप नोट में लिख लीजिए जिससे कंफ्यूजन ना रहे। इस सूत्र में पिछले सूत्र में जो चार अजीब बताए थे उनको द्रव्य कहा है, है ना। इनके अलावा जीव और काल भी द्रव्य होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। पिछले सूत्र के रेफरेंस में उनको द्रव्य कहा है, अदरवाइज इसी अध्याय में इनका भी वर्णन आएगा। जीव का वर्णन तो पहले आ ही चुका है, जीवों की चर्चा चल रही है, ठीक है। अब द्रव्य क्या होता है? द्रव्य का जो आगे के अध्याय में एक सूत्र आएगा, उत्पाद व्यय ध्रौव्यम द्रव्यम। जो उत्पाद व्यय और द्रव्य वाला है उसे द्रव्य कहते हैं। जो गुण और पर्याय वाला होता है उसे द्रव्य कहते हैं। जिसमें कुछ गुण हो और कुछ पर्याय हो उसकी, जिसमें प्रति समय परिणमन हो, परिवर्तन होता रहे, कुछ कुछ उसमें नया आता रहे और कुछ उसमें पुराना जाता रहे और अपनी सत्ता वो हमेशा बनाए रखे, उसे द्रव्य कहते हैं। उसके बारे में कल डिटेल में आपको लिखवाएंगे कि द्रव्य क्या होता है जब द्रव्य का वर्णन आया है, ठीक है। जो हमेशा परिणमन करे, अपनी सत्ता बनाए रखे, परिणमन हो, इसके उदाहरण भी देंगे, फिर आगे के सूत्रों में भी आएगा, फिर दोबारा से उसको रिवाइज करेंगे। आपकी कक्षा का आज का समय हो रहा है, बहुत अच्छे से हमने दूसरा अध्याय अगला आज प्रारंभ किया, दो सूत्र इसके किए, आपको अच्छे से इसको समझना है। सभी को जय जिनेंद्र, जय बोलिए भगवान महावीर स्वामी की जय बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की। जय बोलिए चारित्र चक्रवर्ती श्री शांत सागर जी महाराज की। जय बोलिए आचार्य भगवान श्री विद्यानंद जी महाराज की। जय बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवानों की। सभी को जय जिनेन्द्र, जय दू जड़ंदो।